दोस्तों नमस्कार, स्वागत है आपका एक बार फिर आपके इस डिजिटल प्लेटफॉर्म पर। जैसा कि स्कूल लेक्चरर एग्ज़ाम में हम लोग पढ़ते हैं एक टॉपिक, टॉपिक का नाम है एजुकेशन मैनेजमेंट। एजुकेशन मैनेजमेंट में ही हमारा एक टॉपिक आता है R S C E R T, यानी कि राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद। तो आज की क्लास में हम इसी राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद के बारे में विस्तृत रूप से जानकारी हासिल करेंगे, पढ़ेंगे इस टॉपिक के संबंध में क्या जानकारी है। चलिए स्टार्ट करते हैं आज की class. Rajasthan state council of education research and training centre, training council. Council है, पहले ये एक संस्थान था, अब ये काउंसिल है और इसके ऊपर अपन कुछ महत्वपूर्ण जानकारी यहाँ पर हासिल करेंगे। सबसे पहला पॉइंट है कि राज्य शिक्षा संस्थान, पहले राज्य शिक्षा संस्थान था जिसको एस I E कहते थे और इसका जो निर्माण हुआ था वो तेरह सौ उन्नीस सौ तिरसठ में हुआ था। उसके बाद क्या हुआ कि 11 नवंबर 1978 को, 11 नवंबर 1978 को इस संस्थान को, इस अभिकरण को सम्मिलित करते हुए, छोटे-मोटे और अभिकरणों को सम्मिलित करते हुए एस I E R T का जो है गठन किया गया था 11 नवंबर 1978 को। लेकिन उसके बाद प्रोफेसर आर सी मेहरोत्रा की समिति की अनुशंसा पर फिर 14 अगस्त 2018 को जो है वर्तमान जो R S C I T, R S C E R T जो है इसकी थीम जो रखी गई थी यहाँ R S C E R T. अब पहले ये जो था सिर्फ राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण संस्थान था, अब इसका नाम जो है R S C E R T यानी कि राजस्थान राज्य शैक्षिक अनुसंधान और प्रशिक्षण परिषद कर दिया गया था। ठीक है, और ये कहानी यहाँ से शुरू हुई थी 14 अगस्त 2018 को। जनवरी 2002 से यह निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा बीकानेर के नियंत्रण में था, लेकिन 14 अगस्त 2018 को जब इसको अलग से बनाया गया तो ये एक स्वतंत्र विभाग बन गया। तो यहाँ पर दोस्तों चार बातें, पाँच, चार पांच बातें लिखी हैं कि सबसे पहले राज्य शिक्षा संस्थान था जिसका निर्माण हुआ था उन्नीस में, फिर 11 नवंबर 1978 को एस I E को मिलाकर, इसके साथ छोटे-छोटे और अभिकरणों को मिलाकर जो है S I E R T का जो है गठन किया गया था। उसके बाद प्रोफेसर आर सी मेहरोत्रा की समिति की अनुशंसा पर R S C E R T का निर्माण हुआ, गठन हुआ 14 अगस्त 2018 को। 14 अगस्त 2018 से पहले जो था ये संस्थान जो था बीकानेर प्रारंभिक शिक्षा बीकानेर के नियंत्रण में था, निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा बीकानेर के नियंत्रण में था, लेकिन 14 अगस्त 2018 से इसको स्वतंत्र विभाग बना दिया गया है।
उसके बाद हम बात करते हैं आगे आगे बात करते हैं यहाँ पर इसके बजट की। इसके, इससे बजट के संबंध में कुछ बात करेंगे। बजट केंद्र और राज्य सरकार का कितना है और और कुछ महत्वपूर्ण बातें। यहाँ पर हम बात करें इसके बजट की तो केंद्र और राज्य के बजट का अनुपात जो है वो साठ अनुपात चालीस का है। साठ प्रतिशत केंद्र का और चालीस प्रतिशत जो है राज्य इसमें पैसा लगाता है। अब तक यह जो इसका काम क्या था? अब तक इसका काम था पुस्तक लेखन करना। अब तक इसका काम क्या था? पुस्तक लेखन करना, पाठ्यक्रम का निर्माण करना, ये था। और शिक्षक प्रशिक्षण अनुसंधान के साथ ये बजट का काम नहीं था, लेकिन अब ये बजट का काम भी देखेगी ये परिषद खुद। यानी कि अब ये संस्थान क्या करेगा? अब ये परिषद है, संस्थान नहीं एक बात तो ये ये पुस्तक लेखन का काम भी करेगा, ये पाठ्यक्रम निर्माण का भी काम करेगा, ये शिक्षक प्रशिक्षण अनुसंधान का भी काम करेगा और ये बजट भी तय करेगी ये परिषद। और अपना खुद का ही नहीं, यह बजट जो है ना, जितने भी स्टेट के, जितने भी राज्य के डाइट्स हैं उनका भी बजट भी यही जारी करेगी। लेकिन इसमें इसकी मदद करेगा शिक्षा मंत्रालय। शिक्षा मंत्रालय की मदद से ये जो है बजट को तैयार करेगा और डाइट्स के लिए भी बजट यही जारी करेगा। और उसके बाद दोस्तों ये बात करें तो यह परिषद जो है राज्य के सभी शिक्षक प्रशिक्षण की, की जो है नोडल एजेंसी है। जितने भी टीचर्स नव नवनियुक्त जो टीचर्स होते हैं उनको जो प्रशिक्षण दिया जाता है उसके लिए नोडल एजेंसी भी इसी को बनाया गया है। और उसके बाद अगर हम बात करें आगे तो कक्षा एक से लेकर बारह तक पुस्तक लेखन और पाठ्यक्रम निर्माण का काम भी जो है इसी के द्वारा किया जाएगा। और इसके संबंध में ये भी कहा जाता है कि विज्ञान और व्यावसायिक शिक्षा के क्षेत्र में यह संस्थान जो है विशेष रूप से कार्य करता है। विज्ञान और व्यावसायिक के क्षेत्र में, व्यावसायिक शिक्षा के क्षेत्र में ये संस्थान जो है वो महत्वपूर्ण काम करता है। चलिए आगे इसमें और क्या जानकारी है, कुछ महत्वपूर्ण तथ्यों की बात करेंगे यहाँ पर हम जो कि इससे रिलेटेड है। इसके तहत एक प्रोग्राम चालू किया गया है हौसला, हौसला कार्यक्रम। ये हौसला कार्यक्रम क्या है? ये है स्कूल शिक्षा में मानसिक स्वास्थ्य पर जोर देने के लिए इस परिषद ने ये हौसला कार्यक्रम शुरू किया है। मानसिक स्वास्थ्य पर जोर देने के लिए, मानसिक स्वास्थ्य साइकोलॉजी में हमारा टॉपिक भी है, उसको भी अपन को देखेंगे फर्स्ट ग्रेड में। तो मानसिक स्वास्थ्य पर जोर देने के लिए इस परिषद ने RSCERT ने एक कार्यक्रम शुरू किया है और उस कार्यक्रम का नाम है हौसला कार्यक्रम। और इस परिषद को केंद्र, राज्य, यूनिसेफ, NCERT के द्वारा आर्थिक सहयोग भी दिया जाता है। आर्थिक सहयोग केंद्र के द्वारा भी दिया जाता है, राज्य के द्वारा भी दिया जाता है, यूनिसेफ के द्वारा भी दिया जाता है और NCERT के द्वारा भी इसको आर्थिक सपोर्ट किया जाता है। इसको हम कह सकते हैं इकोनॉमिक सपोर्ट दिया जाता है।
उसके बाद ये जो परिषद है इसने एक कोर्स शुरू किया है, ब्रिज कोर्स कहते हैं ये। अब ये ब्रिज कोर्स इसने किस लिए और क्यों स्टार्ट किया है उसको देखते हैं। ब्रिज कोर्स किस लिए और क्यों स्टार्ट किया है और किसके लिए स्टार्ट किया है? तो दोस्तों ये कोरोना काल के दौरान जो बच्चों को लर्निंग लॉस हुआ था, कोरोना काल के दौरान जो बच्चों को लर्निंग लॉस हुआ था, उस लॉस को कम करने के लिए इस परिषद ने एक ब्रिज कोर्स शुरू किया है। और ये ब्रिज कोर्स जो है कक्षा एक से लेकर आठवीं तक के बच्चों के लिए है। और यहाँ पर इस कोर्स में ये जो ब्रिज कोर्स इन्होंने स्टार्ट किया है वो जुलाई से लेकर सितंबर तक, पहले जो चार पीरियड हैं, चार क्लास कालांश हैं जिसको बोलते हैं अपने, उसमें उपचारात्मक शिक्षण और जुलाई से लेकर सितंबर तक तो पहले चार पीरियड जो हैं वो इसमें उपचारात्मक शिक्षण दिया जाएगा। मतलब जो कुछ उसको लर्निंग लॉस हुआ था कोरोना काल के दौरान बच्चों को, उसके बराबर उसको पूरा करने के लिए ये शुरुआत के चार क्लास जो उसके लिए रहेंगे। लेकिन ये सितंबर तक रहेंगे और सितंबर के बाद जो शैक्षणिक सत्र बचेगा उसमें चार पीरियड को घटाकर दो पीरियड कर दिया जाएगा। दो पीरियड में जो है ये उपचारात्मक शिक्षण करवाया जाएगा। अब आगे अगर इस ब्रिज कोर्स की बात करें हम की, तो इसमें जो कार्यक्रम का विवरण है, जो कोर्स इन्होंने तैयार किए हैं, उसमें किस क्लास के लिए कौन सा कोर्स है, उस कौन सी बुक है, उसकी बात करेंगे। कक्षा एक के लिए इन्होंने जो पुस्तक तैयार की है ब्रिज कोर्स की, उसको हम बोलते हैं प्रथम, और कक्षा दो के लिए बोलते हैं पल्लव, कक्षा तीन के लिए बोलते हैं पहल, कक्षा चार और पाँच के लिए प्रयास, और कक्षा छः और सात के लिए है प्रवाह, और कक्षा आठ के लिए है प्रखर। ये कार्यक्रम का विवरण है। हर क्लास का अलग से एक कार्यक्रम है, एक प्रोग्राम है, उसके हिसाब से इनका नाम रखा गया है। और अगर हमसे कोई ये पूछे कि ये जो R S C E R T है इसमें टोटल कितने प्रभाग हैं, इसको टोटल कितने डिपार्टमेंट हैं, तो दोस्तों टोटल छः डिपार्टमेंट हैं इसके। और छः डिपार्टमेंट कौन-कौन से हैं, यहाँ पर देखिए। पहला डिपार्टमेंट है पाठ्यचर्या सामग्री निर्माण और मूल्यांकन प्रभाग, और दूसरा है शैक्षिक सर्वेक्षण अनुसंधान एवं नीति परिप्रेक्ष्य प्रभाग, और तीसरा है शिक्षक शिक्षा प्रभाग, और चौथा है इसका सूचना और संचार प्रौद्योगिकी सेवा प्रभाग, और पांचवा है इसका सर्वांगीण विकास एवं सामाजिक न्याय प्रभाग, और छठा है इसका आयोजना प्रबंध एवं वित्त विभाग। ये छह विभाग जो है R C E R T के मुख्य रूप से हैं। अब हम आगे चलते हैं कि ये जो R C E R T है इसके प्रमुख कार्य क्या हैं। प्रमुख कार्यों की बात करेंगे यहाँ पर इस क्लास में हम। तो दोस्तों इसका पहला काम है कि विद्यालय शिक्षा हेतु कक्षा एक से लेकर बारह तक, कक्षा एक से लेकर बारह तक शैक्षिक प्राधिकरण के रूप में कार्य करता है ये। और दूसरा पॉइंट है हमारा कि निदेशालय प्रारंभिक शिक्षा, माध्यमिक शिक्षा, समग्र शिक्षा अभियान, माध्यमिक शिक्षा board, R S T B, S I E M A T के साथ ये समन्वय स्थापित करता है। और तीसरा पॉइंट है कि राज्य सरकार के लिए शैक्षिक सलाहकार के रूप में भी ये काम करता है। और चौथा पॉइंट है कि विद्यालय शिक्षा हेतु नीति निर्धारण, पाठ्यचर्या, मूल्यांकन प्रक्रिया पर राज्य की शैक्षिक प्राधिकारी परिषद के रूप में ये कार्य करता है।
और लास्ट पॉइंट है हमारा कि राज्य के लिए शैक्षिक अनुसंधान और शोध कार्य का काम भी ये परिषद करती है। तो आज की इस क्लास में हमने R S C E R T को पढ़ा है, जो कि एक राजस्थान राज्य की शैक्षिक अनुसंधान प्रशिक्षण परिषद है। इसके बारे में हमने नॉलेज लिया है। तो एजुकेशन मैनेजमेंट में जितने भी टॉपिक हैं उन सभी टॉपिक्स को भी अपन यहाँ पर कवर करेंगे। तो जुड़े रहें आप वीडियो के साथ और चैनल को सब्सक्राइब करें, समय पर आपके पास नोटिफिकेशन पहुँचे और आप स्टडी का आनंद लेते रहें और अपने सपनों को सच करें। नमस्कार।